नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Xiaomi Poco M3 Pro 5G vs Oppo A16K का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो M3 Pro 5G में 6.37 इंच जबकि A16K में 6.46 इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो M3 Pro 5G में 2.96 इंच जबकि A16K में 2.97 इंच की विड्थ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। बात करें थिकनेस की तो M3 Pro 5G में 0.35 इंच जबकि A16K में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो M3 Pro 5G में 190 ग्राम्स जबकि A16K में 175 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो M3 Pro 5G में 6.5 इंचेस जबकि A16K में 6.52 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन M3 Pro 5G में 1080 by 2400 और A16K में 720 by 1600 मिलता है। Screen to body ratio M3 Pro 5G में 83.72% जबकि A16K में 83% मिलता है। बात करें PPI density की तो M3 Pro 5G में 405 पिक्सेल प्रति इंच जबकि A16K में 269 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो M3 Pro 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, मैक्रो कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और A16K की बात करें तो इसमें 2 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में AI lens देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो M3 Pro 5G में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और A16K की बात करें तो उसमें 7 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो M3 Pro 5G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 3 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और A16K में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो M3 Pro 5G में माली G57 MC2, जबकि A16K में पावर GE8320 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो M3 Pro 5G में MediaTek Dimensity 700 MT 6833 और A16K में MediaTek Helio G35 मिलता है। बात करें रैम की तो M3 Pro 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 4 GB 6 GB की रैम मिलती है, जबकि A16K में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 3 GB 4 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो M3 Pro 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 64 GB 128 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि A16K में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 32 GB 64 GB storage मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में अप टू 1 टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V11 देखने को मिलती है। बैटरी M3 Pro 5G में 5000 mAh, जबकि A16K में 4230 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही 3 कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो M3 Pro 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 15,990 रुपीस, 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 16,499 रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें A16K की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 3 GB RAM 32 GB storage के साथ 10,490 रुपीस, 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 12,490 रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Xiaomi Poco M3 Pro 5G में 3 फ़ायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें OPPO A16K की तो उसमें 7 फ़ायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में M3 Pro 5G आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में M3 Pro 5G आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo V21e 5G है, दूसरा Motorola Edge 20 Fusion है, तीसरा iQOO Z5 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें OnePlus 9RT है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।